Hello students, a very good morning to all of you. Uh, I hope all of you are fine and uh, you are taking good care of yourself. साम्राज्यवाद ये हमारा आखिरी टॉपिक है इस फर्स्ट यूनिट में and we are going to finish it today. तो देखिए आज जो हम टॉपिक लेंगे वो है साम्राज्यवाद के क्या प्रभाव पड़े। आपने साम्राज्यवाद के उदय के कारण पढ़े, साम्राज्यवाद की विशेषताएं, साम्राज्यवाद का स्वरूप, लक्ष्य, ये सारी चीज़ें पढ़ी आपने, और किस तरह से एशिया और अफ्रीकी देशों में साम्राज्यवाद जो है फैला। तो आज जो हमारा टॉपिक होगा, लास्ट टॉपिक इस यूनिट का भी और इस चैप्टर का भी, वो होगा साम्राज्यवाद के क्या प्रभाव पड़े, what were the impacts of imperialism by the European countries. तो देखिए बहुत से देशों ने, मुख्तलिफ देशों ने, जैसे पुर्तगाल, स्पेन, फ्रांस, जर्मनी, बेल्जियम, ठीक है, ऐसे देशों ने एशिया और अफ्रीका के बहुत से जो कंट्रीज़ में अपने उपनिवेश स्थापित किए, ठीक है, साम्राज्यवाद को फैलाया। तो नेचुरली इसके इम्पैक्ट्स हुए, लेकिन इन इन इम्पैक्ट्स को हम दो भागों में बांट सकते हैं। एक तो साम्राज्यवाद के बुरे प्रभाव और एक साम्राज्यवाद के अच्छे प्रभाव, ठीक है। साम्राज्यवाद के अच्छे प्रभाव क्या पड़े, तो पहले हम इस पर अपना जो डिस्कशन करेंगे। तो पहला जो अच्छा प्रभाव पड़ा वो था कि साम्राज्यवाद की वजह से उपनिवेशों में राष्ट्रवादी भावना का विकास हुआ। अब ये राष्ट्रवादी भावना क्या होती है? उस समय जो राष्ट्रवादी भावना थी उसका मतलब ये था कि एक क्षेत्र विशेष में रहने वाले लोग ये समझें कि हम सब यूनाइटेड हैं, हम सब एक हैं, हम एक क्षेत्र में रहने वाले, हमारा एक जैसा रहन सहन है, खान पान है, तो हम एक क्षेत्र विशेष से संबद्ध हैं। तो ये जो भावना है ना, ये राष्ट्रवाद की भावना, इंपेरियलिज्म के कारण, साम्राज्यवाद के कारण इस भावना का उदय हुआ था लोगों में। अब वो कैसे हुआ था, आप ये देखिए कि ये जो यूरोपीय देश थे, ये जब उपनिवेश बनाया करते थे तो उन उपनिवेशों के लोगों के साथ ये अच्छा व्यवहार नहीं करते थे। They use to exploit the people of the colonies. जैसे आप सीधा देख लीजिए, अंग्रेज़ों ने किस प्रकार से भारत पर कब्जा करके और भारतीय लोगों के साथ वो कैसा व्यवहार करते थे, आप समझ सकते हो, और किस तरह से आर्थिक और सामाजिक शोषण करते थे भारतीयों का, ये भी आप जानते हो।
एक तो भारतीयों को उचित अवसर नहीं दिए जाते थे, ऊँचे पद उनको नहीं दिए जाते थे और उनके जो मान लो अगर कोई अपराध कर देते थे तो उसका भी जो मुकदमा होता था वो यूरोपीय कानून के अनुसार होता था, भारतीय कानून के अनुसार नहीं होता था प्रारंभ में। तो इससे क्या हुआ कि जब अंग्रेज जब शासन करना शुरू किया यूरोपीय देशों ने उपनिवेशों पर, तो उन्होंने क्या हुआ, उनकी एक ही प्रकार की समस्याएँ हो गई उपनिवेश के लोगों की। तो जब समस्या एक प्रकार की हो तो फिर वो धीरे धीरे राजनीतिक एकता के सूत्र में बनते चले गए। पहले तो देखिए उपनिवेशों के जो जो उपनिवेशों के अंदर जो प्रांत थे, राष्ट्र प्रांत थे, स्टेट्स थे, वो अलग अलग थे, डिवाइडेड थे। जैसे भारत में अलग अलग राज्य थे। लेकिन जब अंग्रेज़ों ने शासन करना शुरू किया, उन्होंने एक जैसी समस्याएँ सामने आई उपनिवेशों के लोगों की। तो जब एक जैसी समस्याएँ सामने आई तो इसके कारण वो एकता के सूत्र में बनते चले गए। अब उनके अंदर अपने राष्ट्र के प्रति प्रेम की भावना जागृत होने लगी और धीरे धीरे उन्होंने राष्ट्रीय आंदोलन शुरू किए विदेशियों को अपने देश से निकालने के। जैसे भारत में ये राष्ट्रीयता की भावना विकसित हुई। तो एक ये प्रभाव था साम्राज्यवाद का, अच्छा प्रभाव कि उपनिवेशों में राष्ट्रीयता की भावना का विकास हुआ। दूसरी बात ये कि यातायात और संचार के साधनों का विकास हुआ। आप ये देखिए जो उपनिवेश थे, जैसे भारत, अंग्रेज़ों के भारत में आने से पहले भारत में कितना डेवलपमेंट था आप देखें। देखो हमें दोनों एस्पेक्ट लेके चलने पड़ेंगे। ठीक है, अंग्रेज़ों का शासन बहुत बुरा था, ये सारी बातें थी, लेकिन उनके पॉजिटिव इम्पैक्ट्स भी हमें देखने होंगे। यातायात के बड़े ही प्राचीन साधन प्रचलित थे, घोड़ा गाड़ी, बैलगाड़ी, ऊँट गाड़ी, ठीक है, ऐसे साधनों का प्रयोग किया जाता था और कोई टेलीग्राफ, कोई तार व्यवस्था कुछ नहीं थी। सड़कें कच्ची थी, गड्ढों गड्ढे बहुत ज़्यादा थे और वो कीचड़ से भरे रहते थे। आधुनिक संचार के साधन प्रचलित नहीं थे, लेकिन उपनिवेशों में इन साम्राज्यवादी देशों ने चाहे अपने इंटरेस्ट के लिए, आप ये देखिए कि ये जो उपनिवेशों में जो कार्य किया साम्राज्यवादी देशों ने, ये सब अपने स्वार्थी हितों की पूर्ति के लिए किया, लेकिन उपनिवेशों में सड़कों का जाल सा बिछ गया, नहरों का निर्माण होने लगा, ठीक है, डाक तार की व्यवस्था स्थापित हो गई। आप जानते हो कि पहली जो रेलवे लाइन है, अगर हम भारत की बात कर रहे हैं, अंग्रेज़ों ने भारत को उपनिवेश बनाया तो बम्बई से थाने तक अठारह सौ तिरपन में पहली रेल लाइन जो है चलाई गई थी। इसी तरह से अठारह सौ तिरपन में डाक तार व्यवस्था स्थापित की गई थी। लॉर्ड डलहौजी ने डाक व्यवस्था स्थापित की थी भारत में, सिस्टम ऑफ पोस्टेज स्टैम्प वगैरह ये सब। तो ये जो है ना, यातायात और संचार के आधुनिक साधनों का विकास ये उपनिवेश के लिए बहुत ही लाभदायक सिद्ध हुआ, ठीक है।
इसके बाद अगला जो पॉइंट है वो है कानून का शासन, रूल ऑफ the law. पहले क्या था कि मुख्तलिफ किस्म के कानून प्रचलित थे, अलग-अलग तरह के कानून, अलग-अलग राज्यों में अलग-अलग कानून थे। भारत में बहुत सारे राज्य थे, उन सभी राज्यों में कानून अलग-अलग थे। जैसे आज देखो आप, हम एक कॉन्स्टिट्यूशन से गवर्न होते हैं, पूरे इंडिया में एक ही कॉन्स्टिट्यूशन चलता है। लेकिन उस समय ऐसा नहीं था, राज्य अलग-अलग थे, उनके राजा थे, उनके अपने-अपने नियम कानून होते थे। लेकिन जब अंग्रेज़ों ने भारत पर, अगर हम भारत का एग्जाम्पल लें, ऐसे हम और उपनिवेशों का भी ले सकते हैं, लेकिन क्योंकि हम भारत से हैं तो भारत का एग्जाम्पल लेके सम, समझाना ईजी होगा। तो देखिए इसमें क्या था कि साम्राज्यवादी देशों ने उपनिवेशों में एक जैसी शासन व्यवस्था स्थापित की और एक कानून के तले भारतीयों का, के मुकदमों का फैसला किया जाता था या निर्णय लिया जाता था। तो अब उनको, लोगों को कानून के अनुसार न्याय मिलने लगा तो न्याय व्यवस्था बिल्कुल सुदृढ़ हो गई। और जो ब्रिटिश संसद में कानून बनाए जाते थे वो उनके उपनिवेशों में लागू होते थे, ठीक है ना। तो कानून का शासन स्थापित हुआ भारत में। अगली बार, अगली बात है रोजगार, डेवलपमेंट ऑफ एम्प्लॉयमेंट। ये बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है कि उपनिवेशों में जो रेल, डाक, तार व्यवस्था का प्रचलन किया गया और अलग-अलग विभाग बनाए गए, different departments were set up by the British administration, पूरा उन्होंने लगाया। तो इससे क्या हुआ कि हजारों लोगों को रोजगार प्राप्त हुआ। एक तो उद्योग लगाए अंग्रेजों ने, उससे तो रोजगार मिला ही, साथ-साथ जो रेल, डाक, तार व्यवस्था स्थापित की। अब रेल विभाग, आप जानते हैं शायद आज के टाइम में भी railway industry is the biggest industry in India. तो कितने लोगों की ज़रूरत होती है, चाहे वो सफाई कर्मचारी हो, चाहे वो ट्रेन चालक हो, चाहे वो सिग्नल वाला व्यक्ति हो, चाहे वो टिकट चेकर हो, चाहे वो जो पीछे बैठता है गार्ड वो हो। तो ऐसे बहुत से रोजगार जो है डेवलप हुए और इसी के कारण जो है लोगों को विभिन्न प्रकार के व्यवसाय में आने का मौका मिला। कारखानों में मजदूर काम करने लगे। इसके अतिरिक्त औपनिवेशिक शासन ने इंजीनियर, डॉक्टर, डाकिए, मजदूर, शिक्षक, ड्राइवर, बहुत से जो है रोजगार उत्पन्न किए। अगला जो एस्पेक्ट है, पॉजिटिव एस्पेक्ट, वो है मध्यम वर्ग का उत्थान। देखिए पहले क्या होता था कि most of the people were engage in agricultural activities. 80% of the population of India was engage in agriculture, कृषि में संलिप्त थे ज़्यादातर भारतीय। लेकिन जो व्यवस्था जो अंग्रेज़ों ने, अगर हम मतलब इस उपनिवेश, भारत नामक उपनिवेश की बात करें, जो व्यवस्था इन लोगों ने लागू की विभिन्न उपनिवेशों में, चाहे वो पुर्तगाल के उपनिवेश हों, चाहे वो इंग्लैंड के हों, चाहे वो फ्रांस के हों, उन्होंने एक ऐसी व्यवस्था लागू की जिसमें उपनिवेश के लोगों को उन्होंने शिक्षित किया ताकि वो अपना प्रशासन चला सके। तो क्या हुआ कि इस वर्ग में एक नया वर्ग का उदय हुआ, मध्यम वर्ग का, जिसमें डॉक्टर, वकील, अध्यापक, व्यवसायी और पढ़े लिखे लोग, तालीम याफ्ता लोग इसमें आया करते थे। तो ये लोग अपने अधिकारों के प्रति बहुत जागरूक होते थे। और आप को शायद पता हो कि अपने समाज के लोगों में जागृति उत्पन्न करने में, राष्ट्रीयता की भावना उत्पन्न करने में इस मध्यम वर्ग ने बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। ठीक है, तो एक ये अच्छा प्रभाव पड़ा। फिर देखिए मनुष्य के जीवन स्तर में परिवर्तन आया। जब साम्राज्यवादी देशों ने उपनिवेश स्थापित किए, उन उपनिवेशों को विकसित किया, तो अब आप देखिए कि उस नए कल्चर के प्रभाव में आए लोग, ठीक है ना, उस नई संस्कृति के प्रभाव में आए। ऐसे ही जैसे अंग्रेज जब भारत में आके रहने लगे तो भारतीयों ने, खासकर जो धनाढ्य भारतीय थे, उन्होंने देखा किस तरह से रहते हैं, किस तरह की उनकी संस्कृति है, उनका पहनावा, उनका रहन सहन। अब घर में देखिए कि पहले लोग नीचे बैठकर जो है भोजन किया करते थे, अब भी गाँव में कई जगह करते हैं, लेकिन ये जो डाइनिंग टेबल का जो कल्चर है, ये कोई यहाँ का थोड़ा ना है, भारत का इंडिजीनियस, ये तो यूरोपियन कल्चर है। वरना डाइनिंग टेबल पर कुर्सी पे बैठ के कहाँ खाया करते थे पहले लोग। और पहले लोग ये जीन्स और ये पतलून और शर्ट कहाँ पहनते थे, तो धोती कुर्ता पहनते थे, इंडिया का जो ट्रेडिशनल ड्रेस है। तो नेचुरली उपनिवेश के जो लोग हैं वो यूरोपनाइज हुए, एक तरह से वेस्टर्नाइज हो गए, उन जीवन स्तर में परिवर्तन आया, पहले से उनका जीवन स्तर बढ़ गया, खान पान, रहन सहन, पहनावा वगैरह वो सब उसमें मतलब भारतीय समाज को आधुनिक बनाने में योगदान दिया, अगर हम भारत नामक उपनिवेश की बात कर रहे हैं। और देखिए एक अच्छा प्रभाव ये पड़ा कि यूरोपीय व्यापार और वाणिज्य की उन्नति हुई। इसलिए तो आए थे ये यूरोपीय कंपनियां, किस लिए आई थी? ये व्यापार करके और उन्नति के लिए आई थी। तो इन्होंने भारत के साथ प्रॉफिटेबल ट्रेड किया, कच्चा माल लेके और उसे निर्मित करके और महंगे दामों पर प्रोडक्ट्स को बेचा करते थे। भारत से बहुत मात्रा में सोना, चांदी और विभिन्न जो रत्न होते हैं वो ले जाया करते थे, अगर हम भारत की बात कर रहे हैं उपनिवेश के रूप में। तो इस प्रकार से औद्योगिक विकास के चरम पर पहुंच गया यूरोप, ठीक है। और एक प्रभाव और पड़ा, स्प्रेड ऑफ क्रिश्चियनिटी। अगर हम अच्छे प्रभाव को लेंगे तो आप ये देखिए कि एक उद्देश्य था ईसाइयत का कि इसको, इस धर्म को विश्व धर्म बनाना है। तो यूरोप में आप जानते हो कि ईसाइयत आ गई थी, यूरोप के लोग ईसाई धर्म के अनुयायी थे, तो ईसाई धर्म एक प्रचारक धर्म था। उपनिवेशों को स्थापित करने का एक और भी उद्देश्य था प्रोसेलेटाइजिंग मिशन, यानी अधिक से अधिक लोगों को ईसाई धर्म में परिवर्तित करना। तो आप ये देखिए कि ईसाई मिशनरी विभिन्न उपनिवेशों में जाने लगे, चाहे वो पुर्तगाल के उपनिवेश उपनिवेश हो, चाहे स्पेन के, चाहे फ्रांस के, चाहे इंग्लैंड के। भारत में जैसे मिशनरी मिशनरियों ने आना शुरू कर दिया 1813 के बाद, चार्टर एक्ट के बाद भारत में मिशनरियों का प्रवेश आरंभ हो गया था। तो इस तरह से वो they were able to spread Christianity to more and more people. आज देखिए कि भारत में बहुत से लोग क्रिश्चियंस हैं, that is because of that effect, because of imperialism. अगर अंग्रेज भारत में ना आते तो क्रिश्चियनिटी इतना यहाँ पे कहाँ आ पाती, ठीक है ना। तो ये सारे अच्छे प्रभाव, लेकिन साम्राज्यवाद के कुछ बुरे प्रभाव भी हुए, जैसे आपसी शत्रुता। यूरोपीय देश आपस में लड़ने झगड़ने लगे उपनिवेशों को लेकर। इंग्लैंड और फ्रांस की प्रतिद्वंदिता के बारे में तो आप जानते हो कि इंग्लैंड और फ्रांस के बीच में संघर्ष हुए, कर्नाटक के युद्धों के नाम से वो जाना जाता है। कर्नाटक के तीन युद्ध हुए थे भारत नामक उपनिवेश को लेकर। इसी तरह से मोरक्को के उपनिवेश को लेकर फ्रांस और Britain, Britain and France were mostly at war with each other in Europe, and whenever the war started in Europe the war started in India also. ठीक है, तो एक दूसरे देशों के साम्राज्यवादी हित जब टकराने लगे तो उनमें आपसी शत्रुता विकसित हुई। और फिर आप ये देखिए बुरा प्रभाव ये पड़ा कि उपनिवेशों का आर्थिक शोषण हुआ। कैसे कि उपनिवेशों को कच्चे माल का निर्यातक और बनी बनाई वस्तुओं का आयातक बनाकर रख दिया। ठीक है, they drained a lot of wealth from different colonies. जो उन्होंने उपनिवेश बना रखे थे वहाँ से बहुत ज़्यादा धन का दोहन किया, दोहन किया। अच्छा, फिर अगला जो दुष्प्रभाव है वो है जातीय भेदभाव की नीति, नस्लीय भेदभाव। जैसे उदाहरण अगर हम ले इंग्लैंड का भारत पर जो उपनिवेश है या जो अफ्रीका में उपनिवेश बनाए गए। अब अफ्रीकियों को, भारतीयों को, ये जो यूरोपीय लोग हैं ये काले कहकर पुकारते थे। अफ्रीकी तो कुछ ज़्यादा ही काले थे, हम तो फिर भी हमारे जो पूर्वज थे वो फिर भी कंपैरेटिवली गोरे थे, लेकिन उनकी उनकी स्किन को देखें तो हम काले ही कहलाएँगे। तो वो देखिए वो अपने अपने अपनी जाति को श्रेष्ठ समझते थे, जातीय श्रेष्ठता की भावना थी उनके अंदर अंग्रेजों में। नस्लीय भेदभाव, भारतीयों को आ, काले, हबशी और सुअर कहकर पुकारा जाता था। मतलब ऐसा लगता था कि जैसे भारतीय समाज में जिस प्रकार से निम्न वर्गों, शूद्रों को ट्रीट किया जाता था, ऐसे ही अंग्रेज समूचे भारतीय समाज को ऐसे ट्रीट किया करते थे। वो रेस्टोरेंट के आगे और इस तरह से लिखा होता था कि dogs and Indians are not allowed. जब अंग्रेज़ों ने भारत में आना मतलब रहे और वहाँ पे रेस्टोरेंट वगैरह जो हुआ करते थे उनमें अंग्रेज़ों के, के अलावा इंडियंस की एंट्री नहीं हुआ करती थी कईयों में। और किस तरह से गांधी जी को फर्स्ट क्लास के कंपार्टमेंट से बाहर पटक दिया था, आप जानते हो। शारीरिक दंड भी दिए जाते थे, उनको हमेशा ये एहसास कराया जाता था कि वो जो है एक कम ज़ात है, यानी कि छोटी नस्ल है और अंग्रेज जो है वो श्रेष्ठ नस्ल है। फिर इससे बेकारी की समस्या भी उत्पन्न हुई। आप कह रहे हैं कि अभी रोजगार बताया था, रोजगार तो मिला जो मध्यम वर्ग के लोगों को, लेकिन आप देखो कि जिस तरह से कुटीर उद्योगों का पतन हुआ था भारत में, तो बहुत से किसान बेकार हो गए थे, उनमें से सारे तो मजदूर नहीं बन पाए। इसी तरह से अफ्रीका के जो लोग थे उनको, उनके पास तो दासता के अलावा अफ्रीका के बहुत से लोगों को दास बना दिया जाता था, विभिन्न देशों में वो कार्य करते थे, तो बेकारी की समस्या उत्पन्न हुई और ultimately imperialism resulted into the first world war. ये जिस तरह से देशों के बीच में आपसी शत्रुता चली, जिस तरह से गुटबंदी हुई यूरोप में, आप देखो कि दो प्रकार के गुट बन गए थे, एक तो त्रिगुट और एक ट्रिपल एंटेंट, यानी ट्रिपल अलायंस और ट्रिपल एंटेंट। एक ऐसा माहौल बन गया कि जर्मनी, इटली, जापान एक गुट में आ गए और ब्रिटेन, रूस, फ्रांस दूसरे गुट में आ गए। अठारह में ये त्रिगुट बना था, यानी जर्मनी, इटली, जापान का गठबंधन बन गया था, कुछ देश आपस में इकट्ठे हो गए, ठीक है, और दूसरी तरफ ब्रिटेन, रूस, फ्रांस इनका गठबंधन बन गया और फिर इन दोनों के बीच में शत्रुता चली, that ultimately resulted into the first world war, यानी 1914 में जो युद्ध हुआ वो आप समझ लीजिए कि 1870 के बाद जो जिस तरह से आप ये कह सकते हैं कि औपनिवेशिक होड़ शुरू हुई यूरोपीय देशों में और अफ्रीका के टुकड़े टुकड़े कर दिए गए, एशिया को भी स्फेयर्स ऑफ इन्फ्लुएंस, चाइना को स्फेयर्स ऑफ इन्फ्लुएंस में बांट लिया गया। तो इसकी इसकी वजह से गुटबंदी, षड्यंत्र ये सब चले, आपसी शत्रुता चली और जिसके कारण प्रथम विश्व युद्ध आरंभ हो गया, जो कि विश्व के लिए अत्यंत हानिकारक सिद्ध हुआ। तो ये आपकी पहली यूनिट पूरी हो गई है, ठीक है। इसके बाद एक हम मैप करेंगे अगला एग्रीकल्चरल एवोल्यूशन पे, वो नेक्स्ट क्लास में। Thank you.